जिन लोगों के पास कब्जा की गई सरकारी जमीन है तो क्या उन लोगों से जमीन वापस लेगी सरकार? नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। बिहार में भूमि सर्वेक्षण की प्रक्रिया शुरू है। सालों बाद सरकार ने पूरे प्रदेश में सर्वेक्षण करवाने का निर्णय लिया है। भूमि सर्वेक्षण करवाने के लिए कई वजह हैं ताकि बिहार सरकार को अपनी जमीन का पता हो सके और लोगों के पास कितनी जमीन है इसकी जानकारी भी हो सके। कई लोगों को लग रहा है कि सर्वेक्षण के जरिए सरकार उनकी जमीन पर कब्जा कर लेगी, लेकिन आपको स्पष्ट कर दें कि ऐसा कुछ नहीं होगा। इसके विपरीत आपकी जमीन आपके नाम सुनिश्चित हो जाएगी। जमीन से संबंधित वाद विवाद भी घटेंगे, हिंसक मामले भी घटेंगे, आपकी जमीन के सारे कागजात अपडेट भी हो जाएंगे। बशर्ते आपकी जमीन के कुछ कागजात जिनकी जरूरत सर्वे के लिए है वो होनी ही चाहिए। कई लोगों के अंदर ये भी सवाल उठ रहा है कि किसी की जमीन gair majrua है तो उस जमीन का क्या होगा? जिन्होंने जमीन पर अवैध कब्जा किया था उनका क्या होगा? क्या सरकार उस जमीन को वापस ले लेगी या पहले जैसे ही रहने देगी? तो आज हम आपको इन्हीं सब सवालों के जवाब देंगे। सबसे पहले हम स्पष्ट करते हैं कि gair majrua jamin क्या है। gair majrua jamin दो तरह के होते हैं, एक होती है gair majrua khas और दूसरी होती है gair majrua आम। इसमें सबसे पहले जानते हैं gair majrua khas जमीन के बारे में। ये जमीन भी सरकार की ही होती है, लेकिन ये उन लोगों के इस्तेमाल के लिए होती है जो अत्यंत गरीब हैं, जिनके पास रहने के लिए जमीन नहीं है, तो उनके रहने या खेती किसानी के लिए जमीन चाहिए। कई लोग कई बार लोगों को ये जमीन जमींदार से भी मिलती थी। ऐसे में यदि आपकी जमीन gair majrua khas है तो आपके दादा परदादा को उसका परमाना दिया गया होगा। तो यदि आप इसे सर्वे के दौरान दिखाते हैं तो ये जमीन आपको दे दी जाएगी। यानी gair majrua khas जमीन पर जिन लोगों का कब्जा है तो खतियान में आपका नाम दर्ज होना ही चाहिए। इस जमीन का रिकॉर्ड सरकार अपने पास रखेगी, ये जमीन आपकी ही रहेगी। दूसरी तरफ बात करते हैं gair majrua आम जमीन की, तो ये जमीन वैसी जमीन होती है जिसका इस्तेमाल सार्वजनिक हित के लिए किया जाता है, जैसे सड़क, शमशान घाट, कब्रिस्तान, नदी नाले, सरकारी स्कूल या सरकारी कार्यालय, पोखर आदि। इस जमीन पर कोई भी व्यक्ति अपने इस्तेमाल के लिए कब्जा नहीं कर सकता है। अगर इस जमीन पर आपका अवैध कब्जा है तो कुछ कानूनी कार्रवाई या कुछ प्रक्रियाओं के बाद उस अतिक्रमण को हटा दिया जाता है और जमीन खाली करवाई जाती है, क्योंकि ये सरकार की सार्वजनिक संपत्ति है। इसलिए यदि आपके पास gair majrua आम जमीन का कब्जा है तो उसे सरकार वापस ले ही लेगी। अपने जमीन के सर्वे करवाने की प्रक्रिया बहुत ही आसान है। आप इसे आसानी से ऑनलाइन भी करवा सकते हैं और इसे अपने क्षेत्र में लगे शिविर या कैंप में जाकर भी करवा सकते हैं। ऑनलाइन जमीन सर्वेक्षण के लिए आपको इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। वहां आप अपने कुछ जरूरी कागजात अपलोड करेंगे।
जैसे वंशावली, आधार कार्ड, जमाबंदी आदि। फिर इन्हीं कुछ खास प्रक्रियाओं को पूरी करने के बाद आप कहीं से भी अपने जमीन सर्वेक्षण का काम करवा सकते हैं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। ये वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।